हेलो एवरीवन, आप सभी का आपके अपने चैनल RkVillagefriend पर स्वागत है। आशा करते हैं आप सभी अच्छे होंगे। आज का वीडियो लौटते मानसून पर है कि इस मानसून ने अभी तक धान किसानों को खूब रुलाया तथा जिन किसान मित्रों मित्रों ने अगेती धान की खेती किए हुए थे, जिनका धान इस समय कटने वाला है या कट रहा है, उनके लिए मुसीबत बनकर टूट पड़ा है। जिन धान में बालियां लाल पड़ने लगी थी वह धान तथा जिनमें बालियां बन गई थी अच्छे धान थे, उनको किसानों ने नलकूप, ट्यूबवेल, बोरिंग अथवा किसी अन्य साधन से सींच करके धान की फसल खूब अच्छे से तैयार किया था। उनके लिए ये बरसात कहर बन के टूट पड़ी है। जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं, सारे धान गिरे पड़े हुए हैं, धान सारा ज़मीन में गिर गया है। अभी ज़्यादा बरसात भी नहीं हुई है तब ये हाल हो गया है, जैसे कि आप वीडियो में अच्छे से देख रहे हैं। यही हाल गन्ना किसानों का भी है, उनका गन्ना सारा गिर गया था। साथ में दलहनी फसल उड़द जिसमें फूल आ रहे थे, उनके लिए भी काफ़ी नुकसानदायक ये वर्षा हो रही है। साथ में सोयाबीन की जो कटाई चल रही है, उन किसानों के लिए परेशानी की सबब बन गया है। एक तरीके से ये वर्षा ज़्यादातर किसानों के लिए दुगना नुकसान लेकर के आई है। इन किसानों ने सारी जमा पूंजी अपनी सिंचाई में, धान की सिंचाई में लगा दी थी। उस समय पानी बरसात नहीं हो रही थी और इस समय बरसात होकर के उनके धानों को ज़मीन पर इस तरीके से लिटा दिया है, जैसा कि आपने वीडियो में देख रहे हैं। जिन किसानों के धान इस तरीके से गिर गए हैं, उनको ये ध्यान रखना चाहिए कि खेत से पानी निकालने की व्यवस्था बनाए रखना चाहिए, जिससे खेत से अगर पानी निकल जाएगा तो भराव नहीं होगा, तो इससे हमारे जो धान हैं उनमें जमाव नहीं होगा। जमाव नहीं होगा तो इससे थोड़ा बहुत हमारा फिर बाद में कटाई करके कुछ बचाया जा सकता है। नहीं अगर पानी भराव हो जाएगा तो उसी में धान ये जम जाएंगे और ख़राब हो जाएंगे। तो इस तरीके से थोड़ी बहुत हम बचाव अपने धान की कर सकते हैं। आप कमेंट करके ज़रूर बताएं इस बरसात से आपके यहाँ किन फसलों को नुकसान हो रहा है तथा किन फसलों को लाभ हो रहा है, ज़रूर बताएं। थोड़ा बहुत उन किसानों के लिए लाभ हो सकता है जिनका धान काफ़ी लेट में लगाया गया है, उन किसानों के लिए लाभदायक हो सकता है और सारे किसानों के लिए नुकसानदायक बरसात हो रही है। तथा जिन किसानों को इस समय बुआई कर रहे थे उनकी भी फसल को काफ़ी प्रभावित कर सकती है बरसात। इस समय बहुत सारे किसान आलू की बुआई के लिए अपने खेत की तैयारी कर रहे थे, सरसों की बुआई चल रही थी, तो इसलिए उन काफ़ी किसानों के लिए ये बरसात नुकसानदायक हो सकती है।